Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand के स्कूलों में लौटी रौनक, ऑफलाइन क्लास शुरू। Jharkhand में आज शुक्रवार से स्कूल खुल गए हैं। कक्षा एक से पाँचवीं तक के बच्चे बाईस माह बाद स्कूल पहुंचे। इससे स्कूल में रौनक लौट आई है। राज्य के गढ़वा, पलामू समेत सत्रह जिलों में कक्षा एक से बारहवीं तक के स्कूल खोले गए हैं, जबकि Ranchi समेत सात जिलों में कक्षा नौ से ऊपर के स्कूल खोले गए। गढ़वा के स्कूलों में पहले ही दिन कोरोना गाइडलाइन की धज्जियाँ उड़ाई गई। न तो दो गज की दूरी और न ही मास्क। गढ़वा जिले के खरौंधी प्रखंड में कक्षा एक से पाँचवीं तक के छात्र छात्राओं के बाईस माह बाद विद्यालय पहुंचने पर खुशी साफ दिख रही थी। Jharkhand में बारिश व ओलावृष्टि, रहे सतर्क। Jharkhand में पश्चिमी विक्षोभ का असर शुक्रवार को देखने को मिलेगा। इससे Jharkhand का मौसम एक बार फिर बदल जाएगा। लगभग सभी जगहों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। उत्तर व मध्य भाग में बारिश के साथ ओलावृष्टि भी हो सकती है। सबसे अधिक बारिश संताल परगना इलाके में होने की संभावना है। उत्तर भारत में हो रही बारिश व बर्फबारी का असर Jharkhand में 04 फरवरी को देखने को मिलेगा। 04 फरवरी को बारिश होने की संभावना है। इससे मौसम का मिजाज एक बार फिर बदलेगा। Jharkhand में 12 से 14 साल तक के 23 लाख किशोरों को लगेगी वैक्सीन। Jharkhand में 12 से 14 साल तक के किशोरों को कोरोना का टीका देने की तैयारी शुरू कर दी गई है। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार इसके लिए करीब 23 लाख किशोरों को चिन्हित किया गया। टीका देने की प्रक्रिया 15 से 18 साल की तरह ही रहेगी। स्कूल और टीका केंद्रों पर अलग से टीका देने की व्यवस्था की जाएगी। क्षेत्र के कुछ स्कूलों को मिलाकर एक स्कूल को सेंटर बनाया जाएगा, जहां किशोरों को टीका दिया जाएगा। टीकाकरण फरवरी के अंतिम सप्ताह या मार्च के प्रथम सप्ताह से शुरू होना है। चतरा में सड़क दुर्घटना में पत्रकार समेत चार की मौत। सिमरिया थाना क्षेत्र के बगरा रोड में दो अलग अलग दुर्घटना में एक पत्रकार समेत चार लोगों की मौत हो गई है। पहली घटना दुदुआ गांव के पास घटी, जहां एक बाइक पर सवार तीन लोगों को कोल वाहन ने कुचल दिया, जिसमें दो की मौत घटनास्थल पर ही हो गई, जबकि एक रेफरल अस्पताल में आने के बाद दम तोड़ दिया। वहीं दूसरी घटना सिमरिया चौक से कुछ ही दूर पर घटी है, जहां पत्रकार शशि भूषण सिंह बाइक से सिमरिया चौक से अपने घर से जा रहे थे। इस दौरान कोल वाहन ने अपनी चपेट में ले लिया। धनबाद में झामुमो का स्थापना दिवस समारोह आज। धनबाद में 04 फरवरी को आयोजित होने वाले झामुमो का स्थापना दिवस समारोह में केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन व कार्यकारी अध्यक्ष सह मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मौजूद नहीं रहेंगे। केंद्रीय समिति के सदस्य सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि कोरोना को लेकर इस बार सांकेतिक रूप से स्थापना दिवस समारोह मनाया जा रहा है। धनबाद के हर प्रखंड में सांकेतिक रूप से स्थापना दिवस मनाया जा रहा है।
बाबूलाल ने Hemant पर साधा निशाना। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने धनबाद के निरसा में पिछले दिनों कोयला चुनने के क्रम में हुई पाँच लोगों की मौत के संवेदनशील मामले को उठाते हुए सिस्टम पर सवाल उठाए। भाजपा प्रदेश मुख्यालय में शुक्रवार को मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा कि धनबाद क्षेत्र में प्रशासन के सहयोग से कोयले की चोरी नहीं बल्कि लूट होती है। संगठित माफिया प्रशासनिक सहयोग से इस लूट को अंजाम देते हैं और इस क्रम में गरीबों को अपनी जान गंवानी पड़ती है। उन्होंने इस पूरे प्रकरण से पर्दा उठाने और सच सामने लाने के लिए राज्य सरकार से सीबीआई जांच कराने की मांग की है। सीनियर वॉलीबॉल चैंपियनशिप के लिए Jharkhand टीम का चयन। Jharkhand सरकार द्वारा कोरोना गाइडलाइन में छूट देने के बाद Jharkhand के वॉलीबॉल खिलाड़ियों का नेशनल सीनियर चैंपियनशिप में भाग लेने का रास्ता साफ हो गया है। Jharkhand में खेल गतिविधियां प्रतिबंधित होने के कारण Jharkhand वॉलीबॉल संघ ने भुवनेश्वर में आयोजित होने वाले सीनियर वॉलीबॉल चैंपियनशिप में टीम भेजने में असमर्थ व्यक्ता की थी, लेकिन सरकार की ओर से छूट मिलने के बाद Jharkhand वॉलीबॉल संघ ने गोड्डा में चयन शिविर आयोजित कर महिला पुरुष टीम का चयन कर लिया है। टीम सात से तेरह फरवरी तक भुवनेश्वर के कीट विश्वविद्यालय में आयोजित होने वाली सीनियर राष्ट्रीय वॉलीबॉल प्रतियोगिता में भाग लेगी। धनबाद के सरकारी स्कूल में अवैध नियुक्ति पर सुनवाई। शुक्रवार के दिन Jharkhand हाईकोर्ट में दो मामलों पर सुनवाई हुई, जिसमें पहला मामला धनबाद में एक सरकारी स्कूल के अवैध नियुक्ति से जुड़ा है। वहीं दूसरा मामला Ranchi के जल स्रोतों पर अतिक्रमण के खिलाफ दाखिल जनहित याचिका का हुआ है। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस एस चंद्रशेखर के अदालत में अवैध नियुक्ति बताते हुए सरकारी स्कूल के क्लर्क को हटाए जाने के मामले में सुनवाई हुई। अदालत ने इस बात को लेकर कड़ी नाराजगी जताई कि सरकार की ओर से कोर्ट में गलत बयान दी गई, जिसके आधार पर कोर्ट ने पूर्व में अवमानना याचिका को निष्पादित कर दिया था। पाँच राज्यों में चुनाव के लिए केंद्र ने Jharkhand से मांगा तीस कंपनी सीआरपीएफ। पंजाब, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, गोवा व मणिपुर में शांतिपूर्ण चुनाव को लेकर केंद्र सरकार ने Jharkhand सरकार से यहां पदस्थापित सीआरपीएफ के जवानों की तीस कंपनी मांगी है। Jharkhand पुलिस मुख्यालय इस बात को लेकर परेशान है कि Jharkhand में नक्सलियों के विरुद्ध हुई कार्रवाई के बाद नक्सली किसी बड़ी घटना को अंजाम दे सकते हैं। बल केंद्र को दिए जाने से Jharkhand में नक्सली विरोधी अभियान प्रभावित हो सकता है। पुलिस मुख्यालय ने Jharkhand सरकार को पत्र लिखकर यह आग्रह किया है कि केंद्र को इस समस्या से अवगत कराते हुए अनुरोध किया जाए। लेवी नहीं देने पर टीपीसी उग्रवादी ने फूंक दिया पोकलेन। Ranchi पुलिस द्वारा लगातार उग्रवादियों पर कार्रवाई की जा रही है। इसके बावजूद उग्रवादी संगठन वारदात को अंजाम देने से नहीं चूकते। उग्रवादियों की हरकत से व्यवसायी ही नहीं, निर्माण कार्य से जुड़े ठेकेदार भी परेशान हैं। ताजा मामला बुढ़मू थाना क्षेत्र स्थित साडम गांव की है, जहां टीपीसी उग्रवादियों ने लेवी नहीं देने पर तालाब निर्माण में लगे हाईवा और पोकलेन को फूंक दिया। घटना गुरुवार रात दस बजे की है। करीब छह की संख्या में आए अपराधियों ने आगजनी के बाद कार्य में जुटे अपराधियों से मारपीट भी की है।
पीएलएफआई का एरिया कमांडर अमर मुंडा गिरफ्तार। Ranchi पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। तुपुदाना इलाके में छिपे पीएलएफआई का एरिया कमांडर अमर मुंडा उर्फ कांड्रो मुंडा को गुरुवार की देर रात पुलिस ने दबोच लिया है। उसकी गिरफ्तारी खरसीदाग ओपी के टोनको गांव से हुई। एसएसपी को गुप्त सूचना मिली थी कि पीएलएफआई का कुछ उग्रवादी खरसीदाग इलाके में संगठन की मजबूती में जुटा हुआ है। इसके बाद क्यूआरटी को गिरफ्तार का जिम्मा दिया गया। साइबर क्राइम के लिए अब Jharkhand की ज़मीन का इस्तेमाल नहीं होगा। Jharkhand की ज़मीन से देश भर में साइबर अपराधियों के द्वारा ठगी के वारदातों को अंजाम दिया जा रहा है। साइबर अपराधियों के द्वारा इसके लिए फर्जी सिम कार्ड का इस्तेमाल भी किया जाता है। इसके मद्देनज़र राज्य पुलिस मुख्यालय फर्जी सिम कार्ड के उपयोग पर रोक लगाएगा। इसके लिए साइबर अपराध के हॉट स्पॉट के तौर पर चिन्हित इलाकों में इस्तेमाल होने वाले सभी सिम कार्ड की जांच होगी, उनका सत्यापन किया जाएगा। सत्यापन के बाद फर्जी तरीके से जारी सिम कार्ड को लेकर अलग से एफआईआर दर्ज की जाएगी। राज्य पुलिस के आला अधिकारी के मुताबिक आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत साइबर स्वच्छ भारत के तहत इस अभियान को चलाया जाएगा ताकि साइबर अपराध पर लगाम लग सके। रिम्स में किसी को निजी प्रैक्टिस की अनुमति नहीं। रिम्स के सभी चिकित्सकों का पद गैर व्यावसायिक है, किसी को निजी व्यवसाय करने की अनुमति नहीं है। रिम्स के निदेशक ने डॉक्टर Hemant नारायण के मामले में आयकर विभाग को भेजे गए अपने जवाब में इस बात का उल्लेख किया। उन्होंने कहा है कि आपके पत्र में डॉक्टर Hemant नारायण पर प्राइवेट प्रैक्टिस से संबंधित सर्वे में प्रोसीडिंग संचालित करने की बात कही गई। इस बात का भी उल्लेख किया गया है कि बरियातू स्थित कॉम्प्रिहेंसिव हेल्थ केयर सेंटर और उसके आवास पर सर्वे के दौरान कई प्रकार के दस्तावेज मिले हैं। Jharkhand के सात जिलों में पहली डोज के शत प्रतिशत टीकाकरण का लक्ष्य पूरा। Jharkhand के सात जिलों में वयस्कों के पहली डोज के शत प्रतिशत टीकाकरण का लक्ष्य पूरा कर लिया गया है। इसमें बोकारो, dumka, पूर्वी सिंहभूम, गुमला, खूंटी, लातेहार तथा पश्चिमी सिंहभूम शामिल है। पूरे Jharkhand की बात करें तो अब तक छियानवे प्रतिशत वयस्कों को पहली डोज का टीका लग चुका है। जिन जिलों में वयस्कों के पहली डोज के शत प्रतिशत टीकाकरण का लक्ष्य पूरा कर लिया गया है, वहां अभी भी इस डोज का टीकाकरण हो रहा है, क्योंकि सभी जिलों के लिए लक्ष्य अनुमानित आबादी के आधार पर तय किए गए थे। इसके बाद भी जो लोग बचे हैं उन्हें भी टीका लगाया जा रहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.